नमस्कार दोस्तों मैं राहूल पांचाल एक बार फिर से हमारी यूट्यूब चैनल ड्रेगो स्टेडी में आपका स्वागत करता हूँ अगर आप हमारी चैनल पर नए है और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं की है तो जुरू सब्सक्राइब कर लें और घंटी आइकन को दबा लें दोस्तों आप जानते हैं कि हारियान सरकार हो या चाहिए कोई भी सरकार हो वहाँ पर भरतियां होती है तो कहीं ना कहीं से ख़बर जरूर आपको मिलती है कि वहाँ पर भष्टा चार हुआ है कोई ना कोई गड़बड़ी हुई है कभी पेपर आउट होता है तो कभी जो इंटर्वी के बेस पर जो सेलेक्शन कर ले जाता है और लिस्ट कहां से आती है वो आप अच्छे से जानते हैं जब इंटर्व्यू में जो सेलेक्शन होते हैं उसी तरह का एक उधन देखने को अब मिला है हरियाना में सुप्रीम प्रानी भरती थी जो कि PTI की बरती थी 1983 इसमें टोटल वेकेंसी थी उस भरती को जब कैंसल किया गया है सुप्रीम कोड ने ओर जारी कर दी है और यह भरती जो हर्याना में थी उस टाइम पर कांगरेस की सरकार थी और किस तरह से भरहताचार का बोल बाला था वह आप अच् देखिये 2006 में विकैंसी जाए थी पीटी आई की 1903 से विकैंसी थी और उनका 2010 में सेलेक्शन किया गया था कैंडिडेट्स का लेकिन अब उसके खिलाफ किसी ने जो है केस कर दिया था उसके जो है वहाँ पर हाई कोट ने भी जो फैसला दिया था कि भरती को कैंसल कर दिया जाए क्योंकि उसमें गड़बडियां सामने आई थी अब उसके बाद उन जिन कैंडेटिकाशण हुआ था उन्होंने फिर केस किया था कि हमारा बराथ क्यों किया गया है हमारा सलेक्शन इसमें हुआ है तो असके बाद फिर słuपारिय से जो है दो दो जजज गी बेंच लिए इस भरती को कैंसल किया जाएके ओंकि इसमें गड़बडियां हुई है यह जो सुप्रीम कोट ने भी माना है तो अब देखें बरती की क्या कुछ यहां पर मामला है तो अब उन्होंने जो है इसमें इस टाइम पर इसमें जो है जिनका सेलेक्शन हुआ था उन्हें यह म उन्होंने सेलरी ले लिए इतनने सालों से जो सैलरी लेते आ रहे हैं वह उन्हें वापिस नहीं लुटानी पड़ेगी सरकार को और इसके अलावा जो भी उन्होंने भत्ते वगर लिये ते सरकार से वो वापिस नहीं देने पड़ेंगे यह इनको जो है कि अच्छे उनके लिए खबार है कि उन्हें छूट है ठीक है उसके अलावा जिन यहाँ पर जो है उसके कुछ अधिकारियों पर भी जो है जुर्माना लगाया गया था उसको भी अब माफ कर दिया गया है अब देखिए पूरा मामला क्या कुछ था तो देखिए इसमें जो मैंने आपको भी बताया गिए 283 टोटल पोट्स थी 2006 में फार्म निकले और 2010 में भरती परकरिया को पूरा किया गया लेकिन इसमें कुछ कैंडिडेट ऐसे थे जिनका स्लेक्शन नहीं हुआ था जिनका नाम देख सकते हैं यहां पर कि संजीव कुमार है जिले राम है और इसके अलावा भी कुछ और जो याचिका दार की थी कि इसमें जो है भरती में गड़बढ़िया हुई है उसके बाद याचिका में उन्होंने कहा था कि भरती परकरिया में कुछ ऐसे उमिद्वारों का स्लेक्शन किया गया है जिनके डोकुमेंट ही फरजी थे और उसके अलावा उनका जो सेक्शनी की रती होती है तो उसमें कहां सी लिस्ट आती है कैसे लिस्ट आती है ठीक है तो उन्होंने आज़बा था कि 90 जो में दावी चात्र थे वह बूरे तरह से इंटर्वी में हैं आप अच्छे से समझ सकते हुं उन्होंने बताया कि 30 में से उन्हें 10 नंबर भी नहीं दिये गए थे 90% ऐसे candidate रहे जो कि Marks उनके अच्छे थे स्कूल टाइम में लेकिन 30 में से 10 नंबर गी उनके नहीं दिये गए और इसके अलावदे के पहले 25 नंबर का इंटर्वी होना था लेकिन बाद में उसको बढ़ा कर 30 नंबर का कर दिया गया था जबकि होना ये चाहिए कि हर्याना के कम से कम 70-80% तक candidate का हर्याना वालों का ही selection होना चाहिए जबकि हुआ था हर्याना से भार का ज्यादा तर उसमें गुजरात के candidate थे ऐसी गड़बडियां आज भी होती है इससे जुहन नकारा नहीं जा सकता लेकिन सरकार मानती नहीं है वो बात अलग है हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें घंटी के निशान को दबा के आल नोटिफिकेशन्स ओन कर दें फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक फेस को फोलो कर लें वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें